हेलो दोस्तों, वेलकम टू माई यूटूब चैनल मैट्समार्ग चलिए आज इस तरह का सवाल देखते हैं, इस तरह का प्रस्ण को सल्व करते हैं एक ठेकेदार ने एक सद दीन में एक सरक बनाने का दायती लिया, उसने एक सद दस व्यक्तियों का उपयोग किया पैटालिस दिनों में पाया कि सरक का एक बटा चार भांग ही बन पाया कार्ज को समय पर पुरा करने के लिए कितने लोगों किया वा सकता होगी किसने लोगों को काम पर आवर लगाया जाए, एक कार्ज जो है समय पर पूरा हो जाए तो इस तरह के प्रस्ट में सबसे पहले यह जो एक बटा चार काम है वो देखना है तो एक बटा चार काम का मतलब क्या होता एक बटा चार काम का जो यह पूरा नीचे जो हर में रहता इसको पूरा काम मान लेंगे यह पूरा काम हो जाएगा तो मान के चलिए चार पूरा काम है तो चार का एक बटा चार काम उतų हैं चार काम था उसमें से एक काम कर लिया, तो बचा हुआ काम कितना है, तीन इसी तरह बनाएंगे, उसने क्या क्या क्या, ठीक दर क्या क्या, एक सदस वेक्ति को लगाया, कितना दिन में पूरा करने के लिए, पैतालिस दिन तर काम किया, फैतालिस दिन तर काम किया, एक सदस वे यहां पर लगाया अब बोल रहा कि कार्ज को समय पर पूरा करने के लिए कितनी और अतिरिक व्यक्ति कि अब सकता होगी अब नीचे में कितना चार काम था इसमें से एक काम यह कर लिया तो तीन काम बचा तो तीन काम यहां आजाएगा अब इसको गुणा करेंगे तो यह आजाएगा 270 नतिया सताई 270 बराबर 110 बलस X अब यह 110 उठकर इधर आजाएगा तो 270 110 को गटा देंगे तो 0 27 में से जग गिया तो 6 2 में से गिया तो 2 में से गिया तो 1 देंके एक साथ बोला कि कितने वक्ती को अब लगाए जा तो X कमान आगे कितना X एक्सका मनगे एक्साइट, एक्साइट वेक्टिको आर लगाजागा तकाम्समेटे फुरा होगाग.